नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? हम एक बार फिर से हाजिर हैं एक लेटेस्ट वीडियो के साथ। आज सुबह सुबह एक recruitment की इंफॉर्मेशन मैं आप लोगों के लिए लेके आया था। UKSSSC की तरफ से जो TGT teachers की recruitment आई थी, रेगुलर बेसिस की ये recruitment है। 1400 से भी ज़्यादा इसमें वैकेंसियां हैं। ऑनलाइन आपको इनके लिए अप्लाई करना है और अप्लाई करने की अंतिम तिथि है 4 दिसंबर 2020। यहाँ वैकेंसियाँ किस किस सब्जेक्ट की हैं? Hindi, English, math, science, social science, Sanskrit, home science, PTI या आप बोल सकते हैं physical education teacher, music, Punjabi, Urdu, Bengali, arts और कॉमर्स की। तो इस recruitment से जुड़ी हुई अपडेट बिल्कुल विस्तार से मैंने आपको प्रोवाइड कराई थी। आप लोगों ने वो वीडियो देख भी लिया होगा, नहीं देखा है तो ये वीडियो देख लीजिएगा। इस वीडियो में भी शॉर्ट में दोबारा से सारी जानकारी मैं प्रोवाइड करा दूंगा। बाकी उस वीडियो के नीचे जो सबसे ज़्यादा कमेंट आ रहे हैं वो यही आ रहे हैं कि हम UP से हैं, क्या हम आवेदन कर सकते हैं, हम haryana से, हम दिल्ली से या हम महाराष्ट्र से हैं तो हम आवेदन कर सकते हैं, क्या ऑल ओवर इंडिया से कैंडिडेट उन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। उसी के बारे में जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड कराई जाएगी। आप वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर से जरूर देखें और teachers की recruitment से जुड़ी हुई सभी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो ठीक है, अब शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। ये देखिए दोस्तों, ये डिटेल्ड नोटिफिकेशन है, आपको इसका लिंक प्रोवाइड कराया गया था। UTTARAKHAND अधीनस्थ सेवा चयन आयोग देहरादून की तरफ से जारी किया गया है, कल रात को जारी किया गया था 13 अक्टूबर 2020 को। और इनके लिए अप्लाई करने की अंतिम तिथि 4/12/2020, 19/10/2020 से ऑनलाइन एप्लीकेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा और फीस आप जमा करा सकते हैं 6/12/2020 तक। टोटल वैकेंसी है 1431 और सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आप यहां से देख लीजिएगा, बार बार रिपीट करने का कोई फायदा नहीं है। वैकेंसियां टोटल हैं 1431। इसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया जाएगा। जो मेन रीजन है वीडियो लेके आने का वो यही है कि UTTARAKHAND से बाहर के जो कैंडिडेट हैं वो इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं या नहीं। तो इस नोटिफिकेशन को बिल्कुल हम ध्यान से पढ़ते हैं तो इसके सीरियल नंबर 13 पे बिल्कुल डिटेल से दे दिया गया है कि कौन-कौन इनके लिए आवेदन कर सकता है। और इसके बाद देखिए पे स्केल है 44,900 से 1,42,400, स्थायी recruitment है, मतलब रेगुलर बेसिस की recruitment है। और जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है, कंसर्न सब्जेक्ट में ग्रेजुएशन आपके पास होनी चाहिए, उसी के साथ साथ एलटी डिप्लोमा या आपने B.Ed कर रखी हो तो आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। आयु सीमा मिनिमम 21 है और मैक्सिमम 42 साल है, मिनिमम 21 और मैक्सिमम 42 साल है 1 जुलाई 2020 को। ये देखिए सीरियल नंबर 13 पे बिल्कुल अपडेट दे दी गई है कौन कौन इनके लिए आवेदन कर सकता है। ये देखिए UTTARAKHAND लोक सेवा आयोग की परिधि के बाहर समूह ग के सीधी भर्ती के पदों पर भर्ती हेतु तो आवेदन करने के लिए वही अभ्यर्थी पात्र होगा जिसने अपनी हाई स्कूल एवं इंटरमीडिएट अथवा इसके समकक्ष स्तर की शिक्षा UTTARAKHAND राज्य में स्थित मान्यता प्राप्त संस्थानों से प्राप्त की हो। तो ये दोस्तों कंडीशन लगा दी है, बड़ी कंडीशन है। अगर आपने UTTARAKHAND से 10वीं या 12वीं कर रखी है तो ही आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं।
परंतु यह कि सैनिक, अर्धसैनिक बलों में कार्यरत तथा राज्य सरकार अथवा उसके अधीन स्थापित किसी राजकीय अर्धशासकीय संस्था में नियमित पदों पर नियमित रूप से नियुक्त कार्मिकों एवं केंद्र सरकार अथवा केंद्र सरकार के सार्वजनिक उपक्रमों में नियमित पदों पर नियमित रूप से UTTARAKHAND में कार्यरत ऐसे कर्मी जिनकी सेवाएं UTTARAKHAND से बाहर स्थानांतरित नहीं हो सकती हों, स्वयं अथवा उनके पति पत्नी जैसे भी स्थिति हो तथा उनके पुत्र पुत्री राज्याधीन सेवाओं में समूह ग के सीधी भर्ती के पदों पर चयन हेतु आवेदन के पात्र होंगे। राज्य के स्थायी निवासी जो UTTARAKHAND के बाहर निवासरत हैं वे स्वयं अथवा उनके पति पत्नी जैसी भी स्थिति हो तथा उनके पुत्र पुत्री भी समूह ग के सीधी भर्ती के पदों पर आवेदन हेतु पात्र होंगे। तो दोस्तों कंडीशन साफ-साफ है, या तो आपने 10वीं 12वीं UTTARAKHAND में जो स्कूल हैं उनसे कर रखी हो, या फिर आप UTTARAKHAND के स्थायी निवासी हो, डोमिसाइल आपके पास हो, पर ऑल ओवर इंडिया आप कहीं रहते हो, कहीं से आपने 10वीं 12वीं कर रखी है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। या फिर अगर आप राज्य सरकार के या केंद्र सरकार के कर्मचारी हैं या केंद्र सरकार का कोई सार्वजनिक उपक्रम है उसके कर्मचारी हैं या राज्य सरकार का कोई उपक्रम है उसके कर्मचारी हैं और आप UTTARAKHAND में ही रहते हैं तो भी आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। आपके पति, आपकी पत्नी, आपके पुत्र पुत्री इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो ये कंडीशन है, अगर आप इनमें से किसी Eligibility को फुलफिल कर सकते हैं तो, तो आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं, तो ये recruitment आपके लिए है, नहीं तो फिर आपके काम की ये recruitment नहीं है। बाकी मेन मेन जानकारी मैंने दोबारा से आपको इस recruitment से जुड़ी हुई प्रोवाइड करा दी है। ऑफिशियल वेबसाइट है triple S C dot U K dot G O V dot in, यहीं पे आपको इनके लिए ऑनलाइन अप्लाई करना होगा और इसके बाद जो भी अपडेट आपको मिलेंगी वो भी आपको इसी ऑफिशियल वेबसाइट पे प्रोवाइड कराई जाएंगी। एप्लीकेशन फीस और देख लीजिए, अनारक्षित सामान्य UTTARAKHAND अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए तीन सौ रुपये, UTTARAKHAND अनुसूचित जाति के लिए एक सौ पचास, UTTARAKHAND अनुसूचित जनजाति के लिए एक सौ पचास, UTTARAKHAND दिव्यांग आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए एक सौ पचास, ये है एप्लीकेशन फीस। तो ठीक है दोस्तों, यही जानकारी आप तक पहुंचानी थी वीडियो के माध्यम से। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।